सो हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। सो यहाँ पर jkbopee की तरफ से एक इंपॉर्टेंट अपडेट है regarding 10th based paramedical diploma courses, जिसमें आपका FMPHW and MMPHW जैसे कोर्सेज हैं। तो यहाँ पर रैंक अलॉट की गई हैं उन बच्चों की जिनका result एविएटेड था, जिनका result नहीं रिलीज़ हुआ था, लेकिन अब JK BOSE की तरफ से उनका result रिलीज़ हुआ है। अब उनको यहाँ पर एक्चुअल रैंक दी गई है और यहाँ पर उनको पहले टेम्पोररी रैंक दी गई थी, लेकिन अब उनको एक्चुअल रैंक दी गई है क्योंकि अब उनका result 10th का रिलीज़ हो चुका है। तो यहाँ पर आप सब्जेक्ट में यही देख सकते हो, allotment of rank to such candidates whose result have been declared by JK BOSE. So हाल ही में JK BOSE की तरफ से result डिक्लेयर्ड हुआ है 10th का, और यहाँ पर उनको अब रैंक अलॉट की गई है, एक्चुअल रैंक जो उनके मार्क्स मिले हैं 10th में, उसके बेसिस पे उनको अब एक्चुअल रैंक अलॉट की गई है। पहले जब उनका result डिक्लेयर नहीं हुआ था उनको टेम्पोररी रैंक दी गई थी मेरिट लिस्ट में। सो यहाँ पर आपको पता है कि counselling शेड्यूल भी 10th based paramedical diploma courses के लिए रिलीज़ हुआ है, उसके बारे में हमने पहले ही बात की है। यस्टरडे counselling शेड्यूल रिलीज़ हुआ था, तो वो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो ये बच्चे हैं जिनका result डिक्लेयर हुआ है उनको अब रैंक अलॉट हो गई है और उनका, उनकी जो counselling है वो डेट भी उनको यहाँ पर प्रोवाइड की गई है। तो इसी के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो यहाँ पर आप देख सकते हो ये वो स्टूडेंट्स हैं जिनकी रैंक अप अपडेट हो गई हैं, जिनको एक्चुअल रैंक मिली है, जिनका result JK BOSE ने डिक्लेयर किया है, अब उनको रैंक अपनी मिली है। सो यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर आप उन बच्चों का देख सकते हो, उनका नाम, फादर्स नेम, डीओबी क्या है, जेंडर क्या है, कैटेगरी क्या है, कितने परसेंटेज यहाँ पर 10th में ऑब्टेन किए हैं, ओके, 10th में कितनी परसेंटेज ऑब्टेन की है, कितने मार्क्स हैं। उसके बाद जो इनकी टेम्पोररी रैंक थी, जो इनकी टेम्पोररी रैंक थी वो यहाँ पर आप देख सकते हो। पहले इनको at the end of provisional merit list रखा गया था, लेकिन अब इनकी जो अपडेटेड रैंक है ये आपकी अब रैंक है। अब आपको यहाँ पर देखना है अपनी अपडेटेड रैंक इस वाले कॉलम में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपकी जो रैंक वो यहाँ पर आप देख सकते हो 16.5 है, 23.5 है। सो यहाँ पर आप एक चीज़ मेंशन करो कि आपको बीच में डाला गया है, इसका मतलब जो 16.5 है इसको बीच में डाला गया है, 16 एंड 17 जिनकी रैंक है उन उनके बीच में इसको डाला गया है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो इस बच्चे की counselling इस डेट पे है, 18 डेट पे है। सो यहाँ पर आप डेट ऑफ counselling भी देख सकते हो, जो कि कल counselling शेड्यूल आया था उसके मुताबिक आपको नहीं देखना है। जो इस लिस्ट में ये बच्चे हैं जिनका result डिक्लेयर हुआ है 14 जुलाई को JK BOSE की तरफ से। सो यहाँ पर आप देख सकते हो किसी बच्चे की रैंक 19 को है, तो इस तरीके से आप देख सकते हो।
सो, इस लिस्ट को आप डाउनलोड भी कर पाओगे, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी। सो, ये उन बच्चों के लिए हैं जिनका result पहले रिलीज़ नहीं हुआ था, लेकिन 14 जुलाई को JK BOSE की तरफ से इनका result डिक्लेयर हुआ है। अब इनको एक्चुअल Rank मिली है। सो, जो ये बच्चे हैं, डेट ऑफ counselling भी मेंशन है, आप यहाँ पर देख सकते हो राइट साइड में डेट ऑफ counselling भी मेंशन है, किस डेट पे counselling है और ये Rank वाइज counselling है।